बिहार में हुए Special Survey के बाद और बिहार में जो जमाबंदी सर्वे हुआ है जमीन का, उसके बाद अब अपने जमीन का मैप नक्शा ऑनलाइन किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके साथ साथ आप अपने पूरे गांव का, आप अपने पूरे khet ka naksha देख सकते हैं कि आपके बगल वाले खेत का क्या खाता खसरा नंबर है, क्या प्लॉट संख्या है और उसकी क्या चौहद्दी किस प्रकार से है। ये पूरा का पूरा नक्शा जो अमीन के पास रहता है वो नक्शा आप ऑनलाइन कैसे खुद से देख सकते हैं, आज किसी के बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। नमस्कार, मैं हरिशंकर, आप देख रहे हैं टीआरटी हिंदी यूट्यूब चैनल। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले आपको Bhunaksha dot Bihar dot G O V dot in website को विजिट कर लेनी है। यहाँ आने के बाद आप देखेंगे Special Survey का आपको संख्या सब देखने को मिल जाएगा। अब मैप डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पेज को ऊपर करेंगे तो व्यू मैप का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर कि आप अपने डिटेल्स को डाल करके अपने जमीन का या अपने गांव का पूरा का पूरा नक्शा निकाल सकते हैं। जिसे सबसे पहले आपको डिस्ट्रिक्ट पर क्लिक करके डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना होता है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट होने के बाद कुछ समय लेता है यहाँ पेज लोड लेने में। उसके बाद सब डिवीजन का ऑप्शन आता है। इसके बाद आप अपने सब डिवीजन को यहाँ लिस्ट में से सिलेक्ट करेंगे। सब डिवीजन को सिलेक्ट करने के बाद सर्कल का ऑप्शन आता है, मौजा आपका कहाँ पड़ता है, ये सारी चीजें आपको फिल करनी होती है। सर्कल पर क्लिक करके आप अपने ब्लॉक को सिलेक्ट करेंगे। फिर इस ब्लॉक के अंतर्गत आपका जमीन किस मौजा के अंतर्गत आता है, आप उस मौजा को लिस्ट में से सिलेक्ट कर लेंगे। मौजा को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ सर्वे का टाइप आपको देखने को मिलेगा। तो दो प्रकार के सर्वे आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। बहुत सारे केस में अलग अलग प्रकार के सर्वे देखने को मिलता है। यहाँ पर देख लीजिए Special Survey और कैडेस्ट्रल सर्वे, यानी कि ये जमाबंदी सर्वे हो गया और ऊपर वाला Special Survey हो गया। इसे आप सिलेक्ट करेंगे आप अपने हिसाब से और यहाँ पे आपको मैप की संख्या दिख जाएगी। फर्स्ट मैप को देखना है या बाउंड्री वेरीफाई मैप आपको देखिए देखना है या खाना पूर्ति अपडेटेड मैप को आपको देखना है। तो यहाँ पे अपडेटेड मैप को देखने के लिए मैं सेकेंड वाले को सिलेक्ट करूंगा। इसके बाद यहाँ पे सीट है, अलग अलग सीट है, अलग अलग सीट को आप बारी बारी से देख सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए सीट अपडेट हुआ, यहाँ पर एक ही सीट है, मैंने इस सीट को अपडेट किया, यहाँ पे चूज किया तो यहाँ पर देख लीजिए जमीन का, यहाँ पे देखिए पूरे जो पंचायत है उसका यहाँ पे आ गया है मैप। अब मैं इसको जूम करके दिखाता हूं कि ये मैप किस तरह से दिखता है। यहाँ पर देख लीजिए हर एक जमीन का प्लॉट, हर एक जमीन कितना है, इसकी क्या बाउंड्री है और इसके बगल में कौन सा जमीन पड़ता है, ये सारी डिटेल्स आपको दिख जाएगी। सड़क, नदी, नाला और यहाँ पे सारे डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। बाउंड्री वाइज अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आप बाउंड्री वेरीफाई मैप को सेलेक्ट करेंगे और फिर से सीट अपडेट होने में थोड़ा समय लेगा। जब सीट आपका अपडेट हो जाएगा तो फिर सीट को आप सेलेक्ट कीजिए तो बाउंड्री वाइज मैप भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जहां पर कि आपको बाउंड्री वेरीफाई देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ये बाउंड्री वेरीफाई है, सारे नक्शा में ये बाउंड्री को वेरीफाई किया गया है। तो कुछ इस तरह से आप लोग सर्वे के बाद अपने जमीन का bhu naksha ऑनलाइन निकाल सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इससे संबंधित कोई आपके सवाल या जवाब है तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।